हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों, अपने लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि जो इंडियन नेवी का जो नोटिफिकेशन आया था उस नोटिफिकेशन को फुल डिटेल में मैंने डिस्कस किया था अपने लास्ट वीडियो में। और इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ कुछ डाउट्स हैं लोगों का, उस डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा इस वीडियो में, ठीक है। लोगों का डाउट था कि क्या ये दसवीं पास के लिए है और हाइट कितनी होनी चाहिए, इसमें नेगेटिव मार्किंग कितनी होगी, आईटीआई ट्रेड कौन सी होनी चाहिए, या इलेक्ट्रीशियन भर सकता है, फिटर भर सकता है, या कोई और ट्रेड है, ठीक है। तो ऐसे जो क्वेश्चन आपके मन में आ रहे हैं इस वीडियो के अंदर आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और इसका एग्जाम कब तक होगा, एडमिट कार्ड कब तक आएगा, ठीक है, तो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। अगर आपने पहला वीडियो मेरा नहीं देखा है तो वो वीडियो आप देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि उस वीडियो में मैंने बताया कैसे आप फॉर्म अप्लाई करेंगे और क्या क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट होनी चाहिए आपको फॉर्म भरने से पहले, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इनिशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास आउट होनी चाहिए आप किसी भी बोर्ड से, या तो स्टेट बोर्ड होना चाहिए या तो सीबीएसई बोर्ड होना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज़, आपका आईटीआई भी पास आउट होना चाहिए आपके पास, ठीक है। अगर आप आईटीआई पास हो चुके हैं किसी भी ट्रेड से तो आप अप्लाई कर सकते हो। कई लोगों का ये डाउट था कि सर मेरा इलेक्ट्रीशियन है, मेरा फीटर है, मैं मशीनिस्ट से हूँ, क्या मैं फॉर्म अप्लाई कर सकता हूँ? हाँ जी, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। आपके पास कोई भी ट्रेड होना चाहिए बस, और पास आउट होने चाहिए आप, ठीक है। मिनिमम आपका फिफ्टी परसेंट से ऊपर होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब डाउट होगा लोगों के पास कि सर मेरा एनसीवीटी है और एससीवीटी है, तो आप दोनों ही अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। इसमें कोई इसने बताया नहीं है कि आप एससीवीटी से हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। एससीवीटी और एनसीवीटी दोनों ही बच्चे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। जो कि इनका सात मार्च लास्ट डेट है अप्लाई करने का फॉर्म। तो अगर सात मार्च से पहले अगर आप पास आउट हो चुके हो तो अप्लाई कर सकते हो, वरना आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर आप अपेयरिंग में हैं तो भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। अगर आपका फर्स्ट ईयर चल रहा है और आपने अभी तक पास आउट का सर्टिफिकेट नहीं आया आपके पास तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये डाउट क्लियर हो गया आपका क्वालिफिकेशन का। नेक्स्ट चीज़ पे चलते हैं। एग्जामिनेशन फ़ी की बात करें तो आपकी दो सौ पाँच है, जनरल ओबीसी के लिए दो सौ पाँच है और एस टी एस सी और वुमेंस के लिए आपका यहाँ पे कोई पैसा नहीं लगेगा, ठीक है। तो ये होगी फ़ीस की बात हो गई। नेक्स्ट चीज़ पे बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ mode of selection. Mode of selection में क्या होगा कि जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे तो उसमें आप फोटोज़ सब कुछ चेक कर लीजिएगा, फोटो और आपका जो सिग्नेचर है अच्छे से, और जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे क्लियरली डॉक्यूमेंट अपलोड कीजिएगा। अगर आपने डॉक्यूमेंट में कहीं भी कुछ भी गलत हो जाएगा या ब्लर हो जाएगा, अच्छे से अपलोड नहीं होगा, तो आपका फॉर्म कैंसिल या रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। तो आप ये सब चीज़ों का ध्यान से दीजिएगा और फोटो ब्लर मत अपलोड कीजिएगा, फोटो एकदम क्लियर और अच्छी फोटो अपलोड कीजिएगा, ठीक है। दूसरी चीज़ बात करते हैं, अगर आपने जब इसका आपका जो डॉक्यूमेंट होगा और आपने जो फॉर्म अप्लाई किया है उस फॉर्म को स्क्रीनिंग करेंगे, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होती है, तो नेक्स्ट चीज़ पे आप जाएंगे, आपका एडमिट कार्ड आएगा एग्जाम के लिए, ठीक है। तो एग्जाम के लिए जो इन्होंने दिया है दो लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश और हिंदी में होगा, ठीक है। तो जिसके पास इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अब इसमें सिलेबस की बात करें तो सिलेबस होगा आपका जनरल रीजनिंग, ठीक है, जो रीजनिंग आप पढ़ते हैं रीजनिंग है, क्वांट एप्टीट्यूड मैथ्स होगी, ठीक है, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन होगी और जनरल अवेयरनेस। तो इसमें रीजनिंग में बता दूं आपको, रीजनिंग में पच्चीस क्वेश्चन होंगे, ठीक है, पच्चीस मार्क्स के। उसके बाद मैथ्स में पच्चीस नंबर का होगा, ठीक है, और इंग्लिश भी पच्चीस नंबर का होता है और जनरल अवेयरनेस भी पच्चीस नंबर का होता है, ठीक है। इसमें देखिए जो इसका सिलेबस जो होता है ये टेंथ बेसिस पे आता है, ठीक है।
तो रीजनिंग भी ज़्यादा टफ नहीं आती है। इंग्लिश में बच्चों का काफ़ी ज़्यादा डाउट होता है कि सर मेरा इंग्लिश में वीक है और मैं इंग्लिश का कैसे क्लियर करूँगा। तो देखिए इंग्लिश का इसमें ज़्यादा टफ नहीं आता है। आपको क्या करना है, कॉम्प्रिहेंशंस पढ़ने हैं, ठीक है। ग्रामर की बुक उठाइए पुरानी, अपनी जो भी पुरानी क्लासेस की टेंथ की होगी जो आपके पास, वो दसवीं की ग्रामर की बुक उठाइए, उसमें कॉम्प्रिहेंशन दिया होता है, ठीक है, जिसमें लिखा होता है, कुछ पैराग्राफ दिया होता है और नीचे कुछ क्वेश्चन दिया होता है। उस टाइप के क्वेश्चंस पढ़ के जाइएगा। उस टाइप से क्वेश्चन कम से कम पंद्रह क्वेश्चन आने की संभावना होती है, ठीक है। मैं इसका प्रीवियस ईयर का पेपर भी अपने वेबसाइट पे अपलोड कर दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, या Telegram पे भी डाल दूंगा, वहाँ से भी अपलोड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सिलेबस को अच्छे से डिस्कस किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जनरल रीजनिंग में आपका जो ग्रुप डी वगैरह में आता है वही सिलेबस यहाँ भी दिया गया है, ठीक है। कोई ज़्यादा टफ नहीं है। सीरीज डिकोडिंग और ऑड और आउट वाला जो क्वेश्चन होते हैं इसमें आएगा, वेन डायग्राम के क्वेश्चन होते हैं, एनालॉगी हो गया, स्टेटमेंट के क्वेश्चन, उस टाइप के क्वेश्चन आएंगे इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे मैथ्स की बात करें तो मैथ्स में वही चीज़ है, टाइम एंड डिस्टेंस हो गया, simple interest and compound interest, ठीक है, और ट्रिग्नोमेट्री ज्योमेट्री का बेसिक्स आता है इसमें, कोई ज़्यादा टफ नहीं आता है। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में आपको मैंने कहा पुरानी अपनी ग्रामर की बुक उठाइए, उसमें कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चंस होते हैं, वो उठाइए करिए, ठीक है, सॉल्व कीजिए उसको, ईजी होता है, कोई ज़्यादा टफ नहीं आएगा इसमें। सिनोनिम्स एंटोनियम्स जो मीनिंग्स वर्ड्स होते हैं ये भी आपको क्वेश्चन में आप पूछ सकता है, ठीक है, तो ये भी आप पढ़ लीजिए। और प्रीवियस ईयर पेपर में इंग्लिश या सारे सिलेबस का मैं अपने वेबसाइट पे अपलोड कर दूंगा और Telegram पे भी अपलोड कर दूंगा, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अगर जनरल अवेयरनेस की बात करें तो ये भी सेम चीज़ है, आपका टेंथ बेसिस पे आएगा, ठीक है। लगभग आप मान के चलिए तो हिस्ट्री से पाँच क्वेश्चन हो गया, जियोग्राफी से पाँच क्वेश्चन हो गया, साइंस से पाँच क्वेश्चन हो गया और आपका कंप्यूटर से और पाँच क्वेश्चन आपका जनरल अवेयरनेस मतलब जीएस। इसके हिसाब से ये पच्चीस नंबर का क्वेश्चन होता है और टोटल मिला के ये हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन पेपर होता है, ठीक है। और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। कई लोगों का डाउट था कि सर नेगेटिव मार्किंग भी होती है क्या, तो नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होती है। और आपको बता दूं इसका टाइम थोड़ा मैनेज करना बहुत दिक्कत हो जाता है, क्योंकि सौ में सौ क्वेश्चन एक घंटे में सॉल्व करना होता है आपको थोड़ा, तो यहाँ पर टाइम का खेल होता है बस, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग इसीलिए शायद नहीं रखी गई है क्योंकि यहाँ पर टाइम का खेल है, तो जितना अच्छा पेपर करके आएंगे तो उतना अच्छा होगा, ठीक है। दूसरी चीज़ बात करें इसका पेपर कब होगा, तो आपको बता दूं, कंफर्म बता रहा हूं आपको, ये अप्रैल से लेके मई के बीच में पेपर होगा ही होगा, कंफर्म है, ठीक है। अप्रैल से लेके चौथे महीने से लेके पाँचवें महीने के बीच में ये पेपर होगा, कंफर्म है ये, आप लिख के रख लीजिए, तो फेक नहीं बना रहा हूँ। बहुत एनालाइज करने के बाद ये बताया बता रहा हूँ कि ये जो पेपर है आपका चौथे से पांचवें महीने में होगा, यानी अप्रैल मई में होगा, जरूर कंफर्म है, ठीक है। लास्ट डेट सात तारीख है। कोई भी अगर डाउट है तो आप मेरी पहली वीडियो देखिएगा, वहां से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप डायरेक्ट जाके अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अगर इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर ट्रेडमैन से रिलेटेड और भी कोई क्वेश्चन है आपके पास मन में हो रहे होंगे तो आप मुझे कमेंट में बताइए या Telegram पे बताइए, कहीं भी बताइए, आपका मैं ज़रूर जवाब देने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। थैंक यू दोस्तों।